हेलो कैडेट्स, कैसे हो आप लोग? तो अपन ने पिछले क्लास में स्पीच क्या होती है देखा था, उसके सारे के सारे पार्ट्स क्या क्या होते हैं वो देखा था, जिसका पहला पार्ट था नाउन। तो अपन ने देखा था कि नाउन क्या होता है, और फिर अपन ने देखा था टाइप्स ऑफ नाउन, कितने टाइप के नाउन्स होते हैं, जिसमें से सबसे पहला प्रॉपर नाउन अपन ने कर लिया था, जो कि स्पेसिफिक किसी पर्सन को या किसी चीज को बताता था या किसी प्लेस को या किसी टाइम को बताता था। जैसे सौरभ अग्रवाल, हाँ मेरे बारे में बात हो रही है, सौरभ सर मेरे बारे में बात हो रही है। सॉल्युबल साइंस, हाँ सर चैनल के बात, बारे में बात हो रही है, एक पर्टिकुलर आपको पता चल गया कि हाँ इस चैनल के बारे में बात हो रही है। द्रोण स्कूल, आपको पता चल गया यार ये हमारे डीडी सर के चैनल के बारे में बात हो रही है। तो स्पेसिफिक ऐसे नाम, नाउन मतलब नाम, ऐसे नाम जो कि स्पेसिफिक किसी स्टेट को, पर्सन को या चीज को बता रहे हैं, उसको अपन बोलते थे प्रॉपर नाउन। अब आप, आप आज अपन करेंगे उसके आगे के जितने भी टाइप्स हैं वो सारे के सारे आज अपन कवर करेंगे जितने हो सकते हैं। तो चलो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो देखो आज जो अपन पढ़ेंगे that is common noun. Common मतलब भैया कॉमन नाम दे दिया, जैसे बॉयज, जितने भी लड़के हैं, हाँ भैया दाढ़ी मूछ है, ठीक है, तो लंबे चौड़े हट्टे कट्टे, अपन ने कैटेगरी कर दी कि भैया ये सारे के सारे लड़के हैं, ये सारे के सारे लड़की हैं। Are you getting my point? Boys, girls, अपन ने कैटेगराइज कॉमन, कॉमन नाम दे दिया भैया ये सारे के सारे बॉयज, ये सारे के सारे गर्ल्स। कॉमन किसी चीज को कॉमन नेम नाउन, आपको देखो वर्ड्स समझ में आ रहा है, इसके वर्ड्स में ही जाओ, देखो हर चीज वर्ड में ही छुपी हुई है। जैसे उस, उसका नाम क्या था पहले वाले का, प्रॉपर, प्रॉपर मतलब स्पेसिफिकली आप किसी के बारे में बता रहे थे, या कॉमन, कॉमन नामकरण कर दिया, ठीक है। जैसे अगर मैं बोल दूं स्टूडेंट्स, हाँ जो पढ़ने जाते हैं, ठीक है, बैग वैग लेकर के पढ़ने जाते हैं, उनको अपन क्या बोलते हैं, स्टूडेंट। अब अपन किसी एक स्पेसिफिक स्टूडेंट के बारे में बात नहीं कर रहे, कॉमन बोल दिया भैया स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स आर डिसिप्लिन, मेरे आप लोग जितने भी विद्यार्थी हैं, स्टूडेंट्स हैं, सबके सब डिसिप्लिन्ड हैं। तो स्टूडेंट्स क्या हो गया आपका एक कॉमन नाउन। कॉमन मतलब किसी स्पेसिफिक पर्सन को या किसी इंडिविजुअल को स्पेसिफाई ना किया जाए, किसी स्पेसिफिक चीज को या स्पेसिफिक प्लेस को स्पेसिफाई ना किया जाए, तो वो हो जाता है आपका कॉमन नाउन। जैसे मैं बोल दूं स्टेट्स, स्टेट्स नाम है, है कि नहीं, लेकिन वो कॉमन नाउन है क्योंकि उस स्टेट्स के अंदर तो कोई भी आ सकते हैं ना, सारे के सारे स्टेट्स आ सकते हैं, छत्तीसगढ़ भी, यूपी भी, बिहार भी, सारे के सारे आ सकते हैं ना। तो जैसे मैं स्टेट्स बोल दिया तो states is a common noun. Are you getting my point? Fruits, fruits, अब उस फ्रूट्स के अंदर भैया कोई भी फ्रूट आ सकता है, तो it is a common noun. बात समझ में आई क्या? डेफिनेशन देखो, this are the words used to denote same class और सेम ग्रुप। कोई एक पर्टिकुलर क्लास या particular group of entities, not an individual. किसी एक पर्टिकुलर एंटिटी के ग्रुप को, ठीक है, समूह को अपन क्या बोल देते हैं, कॉमन नाउन बोल देते हैं, किसी के इंडिविजुअल को नहीं। Are you getting my point? बात समझ में आई? जैसे मेरा आप लोग सारे के सारे स्टूडेंट्स के क्या हो, डिसिप्लिन्ड, I know जितने भी लोग हो यहाँ पर Sainik School की तैयारी कर रहे हो तो आप लोग सबको डिसिप्लिन्ड हो। तो मैं क्या बोला, स्टूडेंट्स आर डिसिप्लिन्ड। तो ये जो स्टूडेंट है, are you getting my point, ये स्टूडेंट्स, ये स्टूडेंट्स क्या हो गया, कॉमन नाउन। आपको तो वर्ड से ही समझ में आ रहा होगा यार, और अब तो फील भी आ गई होगी एकदम अच्छे से। चलो नेक्स्ट देखो।
ज्ञान की बात, ज्ञान की बात क्या है? कॉमन नाउन सिर्फ जब स्टार्टिंग में आए, बिगिनिंग में आए, ठीक है। A common noun begin with capital letters only when appearing at the beginning of the sentence, ठीक है। कॉमन नाउन जो है वो स्टार्ट होगा हमेशा कैपिटल लेटर से, लेकिन कब? सिर्फ जब बिगिनिंग में आए। प्रॉपर नाउन का क्या था याद करो, प्रॉपर नाउन पूरे स्टेटमेंट में कहीं पर भी आए वो उसका पहला लेटर कैपिटल होता था, स्टार्ट होता था कैपिटल, कैपिटल से। लेकिन कॉमन नाउन कैपिटल सिर्फ तभी होगा जब वो बिगिनिंग में, स्टार्टिंग में, किसी सेंटेंस के स्टार्टिंग में आए। अगर पीछे बाद में आ रहा है, बीच में आ रहा है तो कैपिटल नहीं होगा। अब देखो जैसे मैंने यहाँ पर बहुत सारी चीज लिखी है, इनमें से आपको बताना है कि कॉमन कौन सा है और नहीं कौन सा नहीं। टीचर, हाँ कॉमन, भैया यहाँ पर सारे टाइप के टीचर आ गए भैया, it is a common noun. Saurabh sir, no it is not a common noun, वो एक स्पेसिफिक पर्सन की बात कर रहे हैं तो नहीं, सौरभ सर कॉमन नाउन नहीं है। State, yes it is a common noun. MP Madhya Pradesh, no it is not a common noun. Are you getting my point? चलो उसके बाद देखो पेन, ठीक है भैया, पेन, पेन की बात करी जा रही है, पेन, तो pen is a common noun. Parker pen, कौन सा भैया, कौन से पेन की बात कर दी है? पार्कर स्पेसिफाई कर दी कि भैया कौन सा पेन की बात कर रहे हैं, पार्कर पेन की बात कर रहे हैं, then it is, it is not a common noun. Same ऐसे ही प्लेयर, हाँ भैया player is a common noun. But अगर वहीं पर बात कर दीजिए सचिन तेंदुलकर, आपको पता चल गया सचिन तेंदुलकर बोलते दिमाग में इमेज आई ना, ये एक बैट पकड़े हुए एकदम इंडियन, आ, टीम का पूरा ड्रेस पहने हुए, है कि नहीं, सचिन तेंदुलकर की इमेज आपके दिमाग में आई। तो Sachin Tendulkar is not a proper noun, not a, sorry common noun, it is a proper noun. Again mobile, अरे भैया मोबाइल तो कोई भी हो सकता है, जो से मोबाइल की बात करो वो मोबाइल हो सकता है। अब अगर मैं वहां पर भी स्पेसिफाई कर दूं तो mobile is a common noun, ठीक है, but iPhone is not a common noun. IPhone आपको मालूम है एप्पल का भैया महंगा फोन है कि नहीं, दिमाग में आ गया एकदम, तो iPhone is a proper noun not a common noun. Game, game is a common noun, common सारे जितने भी खेल कूद होते हैं, ठीक है, उन सबको अपन ने क्या बोलते हैं, गेम। लेकिन उसमें से क्रिकेट, अरे भैया क्रिकेट अगर आपने नाम दे दिया तो क्या हो गया, जैसे आपने बोल दिया क्रिकेट तो स्पेसिफिक गेम की बात कर दी, हाँ भैया बैट बॉल नियम कानून आपको याद आ जाते हैं, सिक्स चौका, है कि नहीं। चलो सब्जेक्ट, कोई भी सब्जेक्ट हो सकता है तो it is a common, but English specify कर दिया भैया अपन इंग्लिश पढ़ रहे हैं, सौरभ सर से इंग्लिश पढ़ रहे हैं, तो इंग्लिश जो है वो आपका क्या हो गया, प्रॉपर, तो it is not a common noun. फिर day is a common, Tuesday is a proper, ठीक है। पीएम, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर, अरे भैया कोई भी प्राइम मिनिस्टर किसी भी कंट्री का, अपने ही कोई भी पास्ट फ्यूचर कोई भी प्राइम मिनिस्टर हो सकता है, तो it is a common noun, prime minister is a common noun. लेकिन अपन किसका बोल दिए भैया, नरेंद्र मोदी, स्पेसिफिक पर्सन की बात कर दी तो अब ये कॉमन नाउन नहीं रहा। I think इतने सारे एग्जाम्पल से आपको एकदम फील आ गई होगी कि what is common noun.
अब मैं एक आपको बात बताने जा रहा हूं जो 90% लोग कंफ्यूज होते हैं। एक तो कॉमन नाउन और एक कलेक्टिव नाउन, दोनों एक जैसे होते हैं, तो लोग बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं, सर कॉमन कौन सा, कलेक्टिव कौन सा, सर रोना आ रहा है बता दो, हेल्प कर दो। अरे टेंशन ना लो, मैं यहाँ पर हूं ना अभी, आपको सारी चीज क्लियर कर दूंगा, ठीक है, कोई भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। अब कलेक्टिव नाउन और name for the collection और नंबर ऑफ पीपल और थिंग, ठीक है, कलेक्शन की बात कर रहे हैं, कलेक्ट किया आपने कोई चीज को या ग्रुपिंग करी किसी चीज की, तो कॉमन नाउन क्या था कि वो बॉयज, सारे के सारे बॉयज हो गया। वहां पर आपने कोई कलेक्ट किया क्या स्पेसिफिक कोई बॉयज के अंदर? नहीं है कि नहीं? या फिर कोई आपने नंबर बोल दिया कि ये टेन बॉयज, नहीं, आपने कोई कलेक्ट नहीं किया, कोई number, specific number of common names के बारे में बात नहीं करी। तो एक्चुअली कलेक्टिव नाउन जो है ये कॉमन नाउन से ही आता है कि जो आपके कॉमन नाउन आपने बोल दिया जैसे बॉयज, अब उस बॉयज में से बोलूं एक पर्टिकुलर ग्रुप ऑफ बॉयज, तो जो ग्रुप वर्ड है, ग्रुप भी तो नाम है। पहले ये सोचो, अपने थोड़े दिमाग को थोड़ा सा जोर डालो कि क्या ग्रुप नाउन है। हाँ सर ग्रुप कोई कार्य तो है नहीं, वर्ब नहीं है, एडजेक्टिव नहीं है, किसी की विशेषताएं नहीं बता रहा। हाँ सर जो ग्रुप वर्ड है वो भी नाउन है, तो अब कौन सा नाउन है? ग्रुप क्या बता रहा है? कलेक्शन को बता रहा है, एक पर्टिकुलर नंबर को बता रहा है, किसके? कॉमन नाउन के। जैसे अगर मैं आपको बोलूं अ ग्रुप ऑफ बॉयज, क्या बोल दिया मैंने? अ ग्रुप ऑफ बॉयज। तो देखो बॉयज क्या था? कॉमन नाउन। कॉमन नाउन में से किसी एक पर्टिकुलर ग्रुप, एक समूह, एक पर्टिकुलर नंबर को बता रहा है कौन? ग्रुप। तो ये जो ग्रुप होगा ये हो जाएगा भैया कलेक्टिव नाउन। चमका क्या? जैसे एक और एग्जांपल, बकेट ऑफ फ्लावर्स, ठीक है, बुके ऑफ फ्लावर्स। तो अब आप बोलो बुके जो है ऑफ फ्लावर्स, फ्लावर्स क्या हो गया? फ्लावर्स भी नाउन है, बुके भी नाउन है, दोनों के दोनों नाउन है, लेकिन फ्लावर्स कॉमन, जितने भी फ्लावर होते हैं इस दुनिया में अपन ने सबको, जितने भी फूल है सबको अपन ने क्या बोल दिया? फ्लावर। अरे फूल वो फूल नहीं, ठीक है, फ्लावर्स। तो ये जो फ्लावर है ये हो गया आपका कॉमन नाउन। क्या हो गया बच्चों? कॉमन नाउन। अब इस कॉमन नाउन से अपन ने क्या किया, कुछ कुछ फ्लावर्स को, फ्लावर्स कहते हैं कॉमन नाउन, अब वहां से कुछ फ्लावर्स को इकट्ठा करके अपन ने टेप वेप लगा के सजा वजा के उसको एक बुके बना दिया, ठीक है। तो अभी क्या है, एक पर्टिकुलर नंबर या ग्रुप ऑफ फ्लावर्स को एक साथ आपने इकट्ठा कर दिया, तो जो बके है, बुके है, ये क्या हो गया आपका? ये हो गया कलेक्टिव। ठीक है, क्या ये बात चमक गई अच्छे से सबको? ये बात एकदम अच्छे से चमक गई कि कॉमन नाउन जो सबको कॉमन बोल दी, जो एक स्पेसिफिक नंबर या फिर किसी ग्रुप या फिर किसी यू नो कलेक्शन को ना बताए, वो कॉमन नाउन, और उस कॉमन नाउन में से कुछ एक पर्टिकुलर चीज को बताए तो then then it is collective noun. ठीक है, देखो बहुत सारे एग्जांपल्स अपन साथ में लेते हुए चल रहे हैं, जैसे ग्रुप, ग्रुप जो है वो नाउन है, लेकिन कैसा नाउन है? कलेक्टिव। कलेक्टिव। आर्मी, आर्मी देखो सोल्जर्स, सोल्जर्स होते हैं जो युद्ध करते हैं, लड़ाई करते हैं ना, अपन को देश को रक्षा दे रखे हैं, है कि नहीं? अपन आज यहाँ पर इतना फील सेफ फील कर रहे हैं, किसकी वजह से कर रहे हैं यार? अपने सोल्जर्स की वजह से, जो you know borders में लड़ाई करते रहते हैं।
ठीक है, सैल्यूट टू देम। और आप लोग भी उसी के लिए तैयारी कर रहे हो, ठीक है। Sainik School में जाओगे, मतलब जरूरी नहीं है कि आप Sainik School की तैयारी कर रहे हो तो आप आ, फौजी बनने के लिए जा रहे हो। Sainik School आपके अंदर ओवरऑल डेवलपमेंट लाएगा हर चीज को लेकर के। मतलब मैं अभी पर्सनली जितने भी Sainik School के स्टूडेंट से मिला हूँ, जो आज बहुत अच्छी अच्छी जगह है, एक आईएएस में है, you know, सबका सबका इंटरव्यू भी आपको मिलेगा, डोंट वरी, ठीक है। सबका ए टू जेड जितने भी लोग हैं, आपके श्रेष्ठ सर जो है वो खुद Sainik School से पास आउट हैं, तो उनका फिजिकली बोलना करना हर चीज बहुत अलग होता है। तो आप you know Sainik School अगर आपको मिल गया ना, आप ये मान के चलो कि वो आपके अंदर का बेस्ट वर्जन बना देगा, ठीक है। फिर आगे आपको चाहे कोई भी फील्ड में जाना हो, आर्मी वाले फील्ड में, ठीक है, नेवी में, आपको आईएएस करना हो, आ, आगे आप जाके आपको साइंटिस्ट बनना हो, कुछ भी बनना हो, Sainik School आपको सब कराएगा, ओके। सबके लिए आपको तैयारी कर देगा, एकदम आपके अंदर का बेस्ट वर्जन निखार निखार देगा। तो आर्मी, अपन कहाँ से कहाँ चले गए यार, आर्मी, ठीक है। तो आर्मी अपन को मालूम है भाई, जब बहुत सारे सोल्जर्स इकट्ठा होते हैं लड़ने के लिए तो अपन उसको बोलते हैं कि आर्मी है। कलेक्शन, कलेक्शन को बता रहा है, तो army is also a collective noun. चमक रहा है क्या, ठीक है। सेम वैसे बंच, लाइब्रेरी, बुक्स, जब बहुत बुक्स जो है वो कॉमन नाउन, बुक्स जो है वो कॉमन नाउन। अब भैया बुक्स को इकट्ठा करके रख दिया एक, एक सेल्फ में, तो वो क्या हो गई, लाइब्रेरी ऑफ बुक्स। देखो जब भी कलेक्टिव नाउन आ रहा है साथ में कॉमन नाउन भी आ रहा है, क्योंकि कॉमन से ही तो कुछ इकट्ठा किया भैया। बात चमक रही है क्या? चलो तो देखो सेम वैसे टीम, आप खेलते हो क्रिकेट खेलते हो तो क्रिकेट प्लेयर्स बहुत हैं, लाखों करोड़ों भरे भैया अपने इंडिया में तो भरे हुए हैं, गली गली में एक आपको क्रिकेटर मिल जाएगा, है कि नहीं। अब उसमें से अपन ने टीम बना ली, टीम इंडिया, ठीक है, अ टीम ऑफ प्लेयर्स, तो प्लेयर्स क्या हो गया, कॉमन। अब उसमें से कुछ एक टीम बनाई, कुछ को छाटा, ग्यारह लोगों को छांट के एक टीम बना दी, ठीक है, एम एस धोनी ने, तो अब वो क्या हो गया आपका team, team is a collective noun. चमक रहा है क्या अच्छे से? चलो पक्का ना, सारे ताले खुल रहे हैं ना अच्छे से, पूरा अंदर स्टोर होने दो आराम से। कोई समस्या हो, कुछ भी हो, यू कैन ज्वाइन अस, ठीक है। आप हमारे साथ कनेक्टेड भी हैं, soluble science, Sainik and Navodaya, और यहाँ पर आप क्या बोलते हैं, हमने द्रोण स्कूल के ऐप में भी आप कनेक्टेड हैं, वहां पर भी आप मेरे को मैसेज वगैरह कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि हम आपको छोड़ के कहीं जा रहे हैं, अपना बीच बीच में लाइव क्लासेस भी होते रहेंगी, ठीक है, जो डिस्कशन वगैरह है उसको अपन लाइव भी लेके आ जाएंगे, तो कोई टेंशन की बात नहीं है, ठीक है। अपन आराम से पढ़ने में फोकस रखो पूरा का पूरा। नाउ ऐसे ही बैंड, बंडल, बंडल, ऐसे बहुत सारी लकड़ियों को अगर एक साथ अगर आप इकट्ठा करके बांध दो तो अपन उसको क्या बोलते हैं, बंडल, गैंग, ठीक है। आप लोग सारे स्टूडेंट्स कई बार स्कूल में ऐसे गैंग बना लेते हैं ना आपस में कि भैया हम हमारी अपनी गैंग है, हम करेंगे एकदम थोड़ा थोड़ी बदमाशी करेंगे, है कि नहीं। चलो mob, flock, jury, class, family, audience, ये सारी की सारी जो है वो आपकी कलेक्टिव नाउन। देखो कॉमन में से कुछ चीज को इकट्ठा करके कुछ स्पेसिफिक के बारे में बात करते हैं तो वो हो जाता है कलेक्टिव नाउन।
आई थिंक अब तो ब्लड में घुस गया होगा सर। हाँ एकदम अच्छे से याद हो गया। What is proper noun, what is common noun and what is collective noun. Sir अब तो चाह के भी नहीं भूलेंगे, आप इतना अच्छा पढ़ा दियो। चलो अपनी तारीफ करने का <laughs> मजा ही अलग है। चलो ठीक है, आगे अ ग्रुप ऑफ, देखो जैसे बहुत सारे मैंने आपको स्टेटमेंट लिखे हुए हैं जहां पर मैं आपको बताऊंगा कॉमन और collective. A group of people, people क्या हो गए भाई, सारे के सारे जनता, पीपल, वो क्या हो गया आपका कॉमन, ठीक है, ये कॉमन, ठीक है, ऐसे कर देता हूं येलो वाला कॉमन और कर देता हूं पिंक वाला जो है वो आपका कलेक्टिव, ठीक है, तो मैं ऐसे कर देता हूं। Now see army of soldiers, तो सोल्जर्स जो है भैया ये हो गया आपका कॉमन नाउन। अब उसमें से आर्मी की बात कर रहे हैं तो मैंने आपको समझा दिया, then it will become your collective noun. Group is a collective noun, army is a collective noun. Board of directors, तो डायरेक्टर्स, कंपनीज के डायरेक्टर्स वगैरह होते हैं। अब वो जब एक जगह बैठते हैं, मतलब एक कंपनी के एक स्पेसिफिक डायरेक्टर्स होते हैं जिनको अपन बोलते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, जो पूरे डिसीजंस लेते हैं किसी भी कंपनी का। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, डायरेक्टर्स का कुछ कलेक्टिव समूह को अपन क्या बोल दे रहे हैं, बोर्ड। अब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, ठीक है, जो पूरी कंपनी का डिसीजंस लेते हैं, बैठ करके मीटिंग होती है, आपने देखा होगा मूवीज वगैरह में, है कि नहीं। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, डायरेक्टर्स जो है वो क्या है, कॉमन नाउन। कॉमन नाउन से कुछ इकट्ठा कर दिया तो क्या बन गया, कलेक्टिव नाउन। बात समझ में आ गई। चलो, अ बंच ऑफ कीज, जो चाबियां हैं आपकी भाई साहब, बहुत सारी चाबियां, ये क्या है, कॉमन नाउन। चाबी का कुछ समूह बना लिया तो ये क्या बन गया, bunch. Bunch will be your collective noun. Same वैसे ही देखो, अ बेंच ऑफ जजेस, जज जो डिसीजन लेते हैं ना कि हाँ भैया ये बच्चा बहुत बदमाश है, इसको पनिशमेंट मिलेगी, इसको मुर्गा बनाना है, है कि नहीं। <laughs> खैर ये स्कूल में आपका हो गया जजमेंट। वैसे ही बाहर जज होते हैं जो मतलब जो भी केसेस आते हैं उनके, उनका पूरा सुनते हैं कि अच्छा दोनों साइड का, फिर उसका अपना जजमेंट देते हैं, तो वो जज। अब बेंच ऑफ जजेस, कभी भी देखना, जैसे कई जगह आप देखोगे तो एक सिंगल जज नहीं, जैसे पंचायती देख रहे हो तो वहां पर चार पांच लोग मिल करके डिसीजन देते हैं, तो अपन उसको बोलते हैं बेंच ऑफ जजेस। तो बेंच, बेंच क्या हो गया आपका भैया, ये हो गया कलेक्टिव नाउन, और जज जो हो गया वो हो गया कॉमन नाउन। चमक रहा है क्या? चलो, हर्ड ऑफ कैटल्स, कैटल्स और उनका हर्ड, जब वो ग्रुप है, मतलब कहीं ऐसे जा रहे हैं भेड़ बकरी, ठीक है, तो अपन उसको क्या बोल देते हैं, हर्ड, हर्ड ऑफ कैटल्स, ठीक है। लाइब्रेरी ऑफ बुक, ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है, library is a collective noun, team is a collective noun, band of musicians, भाई गाना बजाते हैं म्यूजिशियंस हैं, उनका एक बैंड बोलते हैं ना अपन, जब वो इकट्ठा हो जाते हैं, भैया एक मस्त गिटार बजा रहा है, एक मस्त पियानो बजा रहा है, है कि नहीं, एक गा रहा है, एक कुछ और बजा रहा है, एक तबला बजा रहा है, तो उन सबका जो इकट्ठा होकर वो लोग एक बन जाते हैं, साथ, साथ में एक टीम बन जाते हैं, उसको अपन क्या बोलते हैं, बैंड, अ बैंड ऑफ म्यूजिशियंस। तो म्यूजिशियंस क्या हो गए, कॉमन नाउन। भाई जो भी गाना बजाना करता है उसको अपन म्यूजिशियंस बोलेंगे, और उनमें से जो इकट्ठा होकर एक टीम बन गई उनको अपन बोलेंगे बैंड, है कि नहीं। चलो, हमारे कॉलेज में भी बहुत सारे दो तीन बैंड थे, बहुत अच्छे अच्छे बैंड थे यार, अव्यूत और इस टाइप से। चलो, अब बुके ऑफ फ्लावर्स। तो यहाँ पर ये मैंने आपको बता दिया ऑलरेडी, बंडल मैंने बता दिया, स्टिक्स की बंडल, अब बहुत सारे लकड़ी को अगर आप इकट्ठा कर लो तो उसको अपन एक बंडल बोलते हैं। अ गैंग ऑफ थीव्स, चोरों का गैंग है, है कि नहीं, सुना है कि नहीं? चलो, बर्ड्स का flock of birds, a mob of people, बहुत सारे पीपल एक जगह इकट्ठा होते हैं, अपन क्या बोलते हैं, mob of people. A suite of rooms, बहुत सारे रूम्स का जब इकट्ठा होकर अपन उसको क्या बोल देते हैं, suite, a suite of rooms, ठीक है। A clump of trees, a swarm of bees, a troop of dancers, बहुत सारे डांसर्स जब इकट्ठा होते हैं अपन उनको क्या बोलते हैं, ट्रूप, ठीक है। वैसे बहुत सारी मधुमक्खी होती हैं तो स्वार्म, ठीक है। तो इस तरीके से ये पूरे के पूरे आपके क्या हो गए, ये पूरे के पूरे आपके हो गए कलेक्टिव नाउन। और देखो इधर साइड के जितने भी हैं ये सारे आपके कॉमन नाउन है, सारे के सारे common, cattles, book, players, musicians, flower, sticks, thieves, birds, people, room, trees, bees, dancers, ये जितने भी हैं येलो वाले ये सारे आपके क्या है, कॉमन, और ये क्या है, कलेक्टिव। वर्ड समझ में आ गया, दोनों के बीच में अंतर समझ में आ गया, कलेक्टिव क्या, कॉमन क्या और प्रॉपर क्या, ये तीन चीज आपको एकदम अच्छे से हो गई। चलो अब आगे के जितने भी टाइप्स हैं वो मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा, मैंने आपको जैसे कहा था। तो तब तक के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और देखते रहो सौरभ सर की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।